हाँ, मैंने कसम उठाई है, मैं देश नहीं बिकने दूंगा।
हाँ सही बात है, narendra modi ने कहा था मैं देश नहीं बिकने दूंगा, मैं बैंक नहीं लूटने दूंगा, ये बात थोड़ी कही थी। और इसीलिए देश छोड़ करके सारे लुटेरे बैंक लूट करके विदेश भाग रहे हैं। दोस्तों, भारत की बैंकें ना हो गई हैं, हेलीकॉप्टर से फेंकी गई राहत सामग्री हो गई है। जो आ रहा है लूट करके विदेश जा रहा है। आपको अब तक पता नहीं चला होगा कि एक और गुजराती भारत को 100 करोड़ रुपए का चूना लगाकर फुर्र हो गया है। खबर वहीं gujrat की ही है, इसलिए पूरे Godi Media ने ये खबर छिपा ली है, दबा ली है। और जिन Godi Media के संस्थानों तक लोकल पत्रकारों ने खबर कवर करके भेजी, उन दफ्तरों ने मारे डर के खबर डिलीट कर डाली है। जी हाँ, बिल्कुल सही कह रही हूँ। gujrat का एक शाह परिवार हमारे आपकी कमाई का 100 करोड़ Bank of Baroda से लूटकर अमेरिका भाग गया है। दोस्तों, gujrat के surat में पड़ता है Bank of Baroda, जिसे 100 करोड़ का चूना लगाया गया है। जब इस बारे में एफआईआर दर्ज कराई गई तब जाकर के पता चला कि बैंक तो लुट गया है और लुटने वाले रफू चक्कर हो चुके हैं। जब मामला थाने पहुंचा तो गांधीनगर सीबीआई ने जांच शुरू कर दी है। बैंक को चूना लगा करके भागने वाले का नाम Vijay Shah और उनकी पत्नी का नाम kavita Shah है। इन लोगों ने Bank of Baroda से 100 करोड़ रुपए का लोन लिया था। अब ये मामला कुछ ऐसे खुला था कि इन भगोड़े आरोपियों ने surat की एक सोलर कंपनी का 2 करोड़ रुपए का कर्जा नहीं चुकाया था। इसको लेकर के कंपनी के मालिक ने इसकी शिकायत पीएमओ और सीबीआई में की थी। इसी के बाद से सीबीआई एक्शन मोड में आ गई और पति पत्नी पतली गली से निकल गए gujrat से अमेरिका। वही माल्या की तरह, मेहुल चौकसी की तरह, ललित मोदी की तरह ये भी 100 करोड़ का चूना लगाकर अमेरिका निकल गए। अब ऐसा लग रहा है कि भारत में बैंक लूटने का तरीका बदल गया है। अब बैंक को लूटने वाले सीधे विदेश भागते हैं और विदेशों से भगोड़ों को वापस लाने का सपना दिखाने वाली सरकारें पिछले 9 साल से सिर्फ सो ही रही हैं और ऐसी गहरी नींद में सो रही हैं कि जो भारत को लूटकर विदेश भाग गए वो तो भाग ही गए, नए नए बंटी बबली भी भारतीय बैंकों को चूना लगा करके भागे जा रहे हैं। दोस्तों, देश से फरार होने से पहले Vijay Shah और kavita Shah ने कंपनी के सारे कर्मचारियों को निकाल दिया था, जिससे उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सके, कोई कर्मचारी थाने ना जा सके, ना ही किसी कर्मचारी से पूछताछ हो सके। सबके पास बस एक ही जवाब हो कि मैंने तो कंपनी बहुत पहले ही छोड़ दी थी। Vijay Shah ने मेमन कोऑपरेटिव बैंक से भी कर्जा लिया और बाद में खुद को दिवालिया घोषित कर दिया। इस बैंक का विलय Bank of Baroda में कर दिया गया है। इतना ही नहीं दोस्तों, आरोपी Vijay Shah ने Bank of Baroda से 100 करोड़ का लोन लिया, वो अलग, अब जांच चल रही है। लेकिन भारत को 100 करोड़ का चूना लगा करके भागे शाह पति पत्नी को सरकार कभी पकड़ पाएगी, इसकी कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही, क्योंकि देश में और खास तौर पर gujrat में लूटो और विदेश भागो नाम की अघोषित स्कीम चल रही है। मैं देश नहीं लुटने दूंगा कहकर जो लोग सरकार में आए, सबसे ज्यादा देश उन्हीं की सरकार में लुटा है।
हाँ, मैंने कसम उठाई है, मैं देश नहीं बिकने दूंगा।
ये जुमला भी अच्छा था। चलते हैं, नमस्कार।